जय हिंद एवरीवन, आप सबका आपके यूट्यूब चैनल राष्ट्र सेवा पे स्वागत है। आज हमने सुबह 16 और 17 october के Current Affairs यहाँ पे डिस्कस कर लिए थे एंड आज हम 18 ऑफ october के यहाँ पर इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस करेंगे। एंड मैंने इस पूरी सीरीज का नाम यहाँ पे रखा है डेली डिफेंस टॉस। एंड यहाँ पे तीन चीजें आपको पहले मैं बता रहा हूँ कि पांच बजे के बाद ही ये सेशन आएगा because PIB पे ऑलमोस्ट सारी मिनिस्ट्री की इंफॉर्मेशन पांच से छह बजे तक यहाँ पर आ जाती है। नंबर टू, यहाँ पर सोर्स लिया गया है DD NEWS. DD NEWS से जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज यहाँ पर होगी, जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और कहीं स्टैटिक सब्जेक्ट्स यहाँ पे कनेक्ट हो रहा है, वो हम डिस्कस करेंगे। एंड नंबर थ्री, यहाँ पर एक न्यूज़पेपर इंडियन एक्सप्रेस, इसमें से जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज होगी एंड विद इन न्यूज कुछ निकल रहा होगा इंपॉर्टेंट हमारे एग्जाम से रिलेटेड, हम डिस्कस करेंगे। तो आज हम 18 ऑफ october 2024 के इंपॉर्टेंट Current Affairs को डिस्कस करेंगे। And before starting this session मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि इसमें वन लाइनर टाइप के Current Affairs मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूं बिकॉज उनको मैं शॉर्ट्स के फॉर्म में हर रोज यहाँ पर डिस्कस कर देता हूं। इसमें जो भी इंपॉर्टेंट Current Affairs होंगे और वो कहीं हमारे स्टैटिक सब्जेक्ट से भी कनेक्ट हो रहे होंगे, वो हम डिस्कस करेंगे। तो आज की पहली न्यूज जो थी वो यहाँ पर इंडियन एक्सप्रेस की है, जिसमें हम देख रहे हैं कि haze engulfs Delhi set to get worse. अब मान लो ये न्यूज आपके पास आई, तो इस न्यूज में सबसे पहले तो आपको यही पता हो हेज क्या है। तो जब आप ज्योग्राफी पढ़ते हैं कंडेंसेशन, तो फॉग, मिस्ट, हेज, इनमें डिफरेंस क्या होता है, ये पहला क्वेश्चन आपके दिमाग में आना चाहिए। उसके बाद जब आप विद इन आर्टिकल जाएंगे, ठीक है, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर तीन चीजें निकल कर आएंगी। एयर क्वालिटी इंडेक्स निकल कर आएगा, उसके बाद GRAP निकल कर आएगा एंड नंबर थ्री यहाँ पर एक स्टैट्यूटरी बॉडी भी निकल कर आएगी, वो हम डिस्कस करेंगे। तो अब सबसे पहले अगर बात करूं मैं एयर क्वालिटी इंडेक्स की, 2014 में इसको लॉन्च किया गया था। इसकी आउटलाइन थी one number one colour one description, so that जो भी कॉमन इंसान है वो आसान आसानी से एयर क्वालिटी को जज कर सके। तो नंबर वन इज 2014। अब जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए कि किन मेजरमेंट जो होती है इसकी एयर क्वालिटी इंडेक्स की, किन पॉल्यूटेंट्स के बेस पर यहां पर लेकर आते हैं। तो number one particulate matter 10, particulate matter 2.5, nitrogen oxide NO2, sulphur dioxide SO2, carbon monoxide CO, ozone O3, ammonia NH3 and lead Pb। ठीक है, तो ये आठ पॉल्यूटेंट हैं जिसके बेस पर एयर क्वालिटी इंडेक्स निकल कर आता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट तो आपके लिए ये है, ठीक है, जो यहाँ पर कैटेगरीज आती हैं। अगर एयर क्वालिटी इंडेक्स यहाँ पे जीरो से फिफ्टी के बीच में फॉल कर रहा है तो वो गुड कैटेगरी में फॉल कर रहा है। अगर वो 51 से 100 के बीच में फॉल कर रहा है तो वो सेटिस्फैक्ट्री है। अगर 101 से 200 है तो वो मॉडरेट है। 201 से 300 है तो वो पुअर है। 301 से 400 है अगर वो तो वो वेरी पुअर है। और अगर वो 401 से 500 तक है तो वो सिवियर कैटेगरी में यहाँ पर फॉल करेगा।
अब आप देख रहे हैं कि एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड्स के ऊपर चीज लिखी हुई है सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। अब यहाँ पर जो मैंने आपको बताया था ये इंपॉर्टेंट है, एक ये स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन है। अगर आप पॉलिटी में अगर आप जब देखते हैं तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होती है जिसका मेंशन कॉन्स्टिट्यूशन के अंतर्गत है। नंबर टू होती है स्टैट्यूटरी बॉडी। स्टैट्यूटरी बॉडी मतलब जिनको पावर किसी स्टैट्यूट से मिला है। स्टैट्यूट क्या होता है अपने आप में, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के थ्रू मिला है। तो दैट मींस यहाँ पर water that is prevention and control of pollution act 1974, उसके अंतर्गत इसको यहाँ पर बोर्ड को कॉन्स्टिट्यूट किया गया है। एंड यहाँ पर सारी इसके पास जितने भी इसकी पावर्स हैं, फंक्शंस हैं, they are under the air prevention and control of pollution act 1981। तो यहाँ पर स्टैट्यूटरी यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन है। अब इस पे नेक्स्ट थी ग्रैप, ठीक है, ये न्यूज इसमें से आपको यहाँ पे कैच करना था। तो ग्रेडेड रिस्पांस एक्शन प्लान, ठीक है, एक बेसिकली जैसे आपने लास्ट टाइम देखा था तो मिस्टर अरविंद केजरीवाल जब चीफ मिनिस्टर थे दिल्ली के, तो यहाँ पे चार यहाँ पे उसके प्लान्स होते हैं, एक्शन प्लान, तो उनको फोर्थ यहाँ पे इंप्लीमेंट करना पड़ा था बिकॉज दिल्ली में आप सबको पता है कि इस सीजन के बाद अक्टूबर के बाद से लगातार बहुत सारे रीजंस के कारण वहां पर पॉल्यूशन बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। तो ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान एक इमरजेंसी एक्शन प्लान है जिसको चार स्टेजेस में इंप्लीमेंट किया जाता है। यहाँ पर एयर पोल्यूशन के सिविरिटी को देख के कि किस लेवल पर यहाँ पर एयर पोल्यूशन पहुंच गया है। फॉर एग्जाम्पल आप देखते हैं ऑड इवन का कॉन्सेप्ट भी दिल्ली में आया, ठीक है। उसके बाद हमने आर्टिफिशियल रेन देखी कि आर्टिफिशियल रेन करवानी पड़ी, ठीक है, जिसको क्लाउड सीडिंग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। हालांकि वो नेचुरल जो है, नेचुरल वहां पे सीडिंग नहीं होती, वो रेनफॉल नहीं होता, बट यहाँ पर एक इसीलिए उसका नाम आर्टिफिशियल रेन है, तो क्लाउड सीडिंग उसे कहते हैं। सीड मतलब कि यहाँ पे cloud seeding, clouds, artificial clouds create करे जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको पता हो ग्रैप का। उसके बाद मैंने आपको बताया था हेज, तो अगर जो फॉग है इसमें visibility less than one kilometre, haze में भी विजिबिलिटी होगी but not as severe as fog, visibility is usual greater than one kilometre. तो ये छोटा सा डिफरेंस भी आपसे पूछा जा सकता है। तो उस फर्स्ट न्यूज में से आपको ये तीन चीजें यहाँ पर कैच करनी थी, air quality index, number two GRAP, number three statutory organisation, and rather number four also कि हेज फॉग में डिफरेंस क्या होता है। इस तरीके से आपको न्यूज कैच करनी है। उसके बाद इंडियन एक्सप्रेस की दूसरी न्यूज थी यहाँ पर एक और, chief justice of India names justice Sanjiv Khanna as his successor. Fifty first chief justice of India वो बनेंगे। अगर मैं बात कर लूं यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की, तो सुप्रीम कोर्ट में इनिशियली सीजीआई के साथ सेवन जजेस थे, दैट मींस टोटल स्ट्रेंथ कितनी थी, एट। अगर मैं बात करूं इन सात जजेस की, तो इन जजेस को यहाँ पर प्यून जजेस भी कहा जाता है, P U I S N E, and इनको ब्रदर जजेस भी कहा जाता है, बिकॉज इनिशियली हम देखते हैं कि वहां पर फीमेल जज वहां पे कोई नहीं थी, तो इनको क्या कई बार ब्रदर जज के नाम से भी जाना जाता है। अब बात यह आती है कि अगर इसको आठ को मुझे इंक्रीज करना है, for example at present strength कितनी है, चीफ जस्टिस के साथ थर्टी थ्री यहाँ पर जजेस आपके पास है।
तो टोटल 34 है, मान लो इन 34 को हमें 38 करना है, ठीक है। तो किसके पास पावर है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पार्लियामेंट के पास यहाँ पर पावर है रेगुलेट करने के लिए। I hope this is clear. Now जो चीफ जस्टिस है उनको प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं और जितने भी सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं उनको भी। तो हमने देखा, आप पॉलिटी में पढ़ते हैं कि तीन जजेस केस आए थे, फर्स्ट जज केस, सेकंड जज केस, थर्ड जज केस, ठीक है। एंड थर्ड जज केस के बाद ये डिसाइड हुआ कि भाई जब राष्ट्रपति अपॉइंट कर रहे हैं और जब वो चीफ जस्टिस से कंसर्न कर रहे हैं तो खाली चीफ जस्टिस की यहाँ पर से नहीं होगी, चीफ जस्टिस के साथ चार सीनियर मोस्ट जज भी बैठेंगे जब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के जजेस यहाँ पे लग रहे हैं। That's called collegium system. और अगर हाई कोर्ट होगा तो चीफ जस्टिस के साथ दो सीनियर मोस्ट जज होंगे एंड इन चार सीनियर मोस्ट जज में ही next chief justice of India होता है, बिकॉज सीनियर मोस्ट जज को चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया लगाया जाता है। तो यहाँ पर आप न्यूज देख रहे हैं कि chief justice of India D Y Chandrachud sir, Chandrachud sir ने यहाँ पर लॉ मिनिस्ट्री को लिख के भेजा कि जो मेरे सक्सेसर हैं, जो सेकंड सीनियर मोस्ट जज हैं, that is justice Sanjiv Khanna ji, वो fifty first chief justice of India बनेंगे। तो सीजीआई, आउटगोइंग सीजीआई इसका जो है वो रिकमेंड करते हैं अपने सक्सेसर को। उन्होंने यहाँ पे सीनियरिटी के बेस पे नाम दिया कि ये यहाँ पर फिफ्टी फर्स्ट चीफ जस्टिस बनेंगे, बिकॉज नवंबर टेन को यहाँ पे चंद्रचूड़ सर यहाँ पे उनका टेन्योर खत्म हो जाएगा। उसके बाद इवन जो जस्टिस खन्ना है इनको भी कुल छह ही महीने मिलने हैं, बिकॉज आई थिंक मई 2025 में यहाँ पर इनका भी टेन्योर खत्म हो जाएगा। तो इस न्यूज में से आपका पॉलिटी वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे कनेक्ट हो गया। नाउ तीसरी न्यूज DD NEWS की थी यहाँ पर, ये prime minister Narendra Modi set to attend BRICS summit in Kazan Russia. ठीक है, रशिया में यहाँ पर समिट होने वाली है नेक्स्ट वीक। इस वीक आपके पास दो, इस मंथ आपके पास दो मीटिंग्स इंपॉर्टेंट आ गई हैं। एससीओ मीटिंग आ गई है, ठीक है, एंड एससीओ के बाद अब नेक्स्ट मीटिंग आपके लिए ब्रिक्स आ गई है। फर्स्ट जनवरी 2024 को ऑल दो इसमें बहुत सारे मेंबर्स ऐड हुए थे, उसके बाद अर्जेंटीना पीछे हो गया था एंड उसके बाद हम देखते हैं बाकी जो पांच कंट्रीज हैं उसमें ऐड होती हैं, कौन कौन सी हैं वो डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये पता हो कि सिक्सटीन्थ ब्रिक्स की मीटिंग है, ठीक है, रोटेशन होती है, ठीक है, ब्राजील, रशिया, हालांकि इस बार ब्राजील में होनी थी बट ब्राजील में इस बार जी ट्वेंटी वन की मीटिंग होगी, इसलिए ब्राजील से यहाँ पे नेक्स्ट कंट्री कौन सी आई, रशिया, ठीक है, तो रशिया में इस बार हो रही है कजान सिटी, ठीक है, following an invitation from Russian president Putin, ठीक है, तो सिक्सटीन्थ मीटिंग हो रही है। उसके बाद रोटेशन वाइज होती है, ये आपको पता हो, साउथ अफ्रीका में हुई थी, उसके बाद इस बार ब्राजील में होनी थी, बट ब्राजील इस बार जी ट्वेंटी वन को होल्ड कर रहा है। नाउ क्या क्या इंपॉर्टेंट है इसमें, तो ओरिजिन जो ब्रिक्स का हुआ था कब, 2006 में हुआ था। इनिशियली क्या था ये, that is called a BRIC, ठीक है, जिसमें ब्राजील था, रशिया था, इंडिया था और चाइना था। सबसे पहले फर्स्ट कन्वेंट होते हैं वो सेंट पीटर्सबर्ग में, एंड सबसे पहली जो इनोग्रल समिट थी इसकी वो 2009 में रशिया में यहाँ पर होती है।
उसके बाद 2010 में इसमें यहाँ पर एक एस जुड़ता है और ये ब्रिक्स बन जाता है। और ये एस क्या था? साउथ अफ्रीका। तो ये कॉन्सेप्ट आपको पता हो कि साउथ अफ्रीका कब ऐड हुआ, इसमें एस यहाँ पे 2010 में। Now the summit will be the first to feature all 10 BRICS. Although यहाँ पे 10 ब्रिक के मेंबर हैं, बट अभी ऑफिशियली अगर मैं बात करूं तो Saudi Arabia yet to join, but DD news पे इसको लिख दिया गया है। ऑल्दो अभी ऑफिशियली येट टू ज्वाइन है, बट यहाँ पे उन्होंने DD NEWS ने, बिकॉज वो बिल्कुल ऑथेंटिक सोर्स है, उन्होंने यहाँ पे लिखा है कि फाइव नई कंट्रीज, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इजिप्ट है, इथोपिया है, ईरान है, ईरान बिल्कुल न्यूज में चल रहा है, सऊदी अरेबिया एंड यूएई, ठीक है। एंड इसमें अर्जेंटीना भी था, बट अर्जेंटीना उसके बाद यहाँ पे बैक हो जाता है। देन तो फर्स्ट जनवरी 2024 को इसको ऐड किया गया था। नाउ करंटली ब्रिक्स, ये वाली इस टाइप की स्टेटमेंट कई बार वन टू टू थ्री में आ जाती है, ठीक है, कंफ्यूज करने के लिए। तो एट प्रेजेंट ये 41% ऑफ द ग्लोबल पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, 24% ऑफ द ग्लोबल जीडीपी को रिप्रेजेंट कर रहा है एंड 16% of the world trade share को कर रहा है। तो 41, 24, 16, ये फिगर आप एक बार पक्का देख लीजिए, ठीक है। आपको इसकी पीडीएफ फाइल टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, सुबह वाले सेशन की भी मिल जाएगी जो सिक्सटीन और सेवनटीन के अक्टूबर के मैंने करंट अफेयर्स डिस्कस करे थे। Now this marks the prime minister Modi second trip to Russia, because कुछ टाइम पहले आपको पता है जुलाई में जब इंडिया और रशिया की एक समिट हो रही थी तो वहां का जो हाईएस्ट सिविलियन ऑनर था, Order of Saint Andrew the Apostle, ये भी यहाँ पर दिया गया था प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को। अगर आप चैनल पर लगातार शॉर्ट्स देख रहे हैं तो तब मैंने इसको डिस्कस किया था। अब जो ब्रिक है, कई बार इस पे ये भी पूछ लेते हैं कि इनिशियली इसको कॉइन किसने किया था, तो इकोनॉमिक्स थे जिम ओ'नील, जिन्होंने यहाँ पर इस इकोनॉमी को लेकर आए थे वो, ठीक है। उसके बाद ये क्या है, चार मेजर इकोनॉमीज का ग्रुप था, ठीक है, जिसके बाद बाद में साउथ अफ्रीका इसमें ऐड होती है। तो इनिशियली चार थे, ब्राजील था, रशिया था, इंडिया, चाइना, बाद में साउथ अफ्रीका यहाँ पर आता है। देखिए जो लीडिंग इमर्जिंग इकोनॉमीज हैं उनका एक ग्रुप है, ठीक है। तो ये आपको पता हो जिम ओ'नील एंड कौन से न्यू मेंबर्स ऐड हुए हैं वो आपको पता हो। तो ये सोर्स थे PIB, Indian Express and DD News. And मैं इन्हीं तीन यहाँ पे क्या कहते हैं जो सोर्सेज को कवर करूंगा डेली बेसिस पे, बिकॉज PIB में मुझे पता है यूपीएससी सिविल सर्विस वाले बच्चे पढ़ते हैं, बट डिफेंस वाले या फिर सीएफ या पैरामिलिट्री जो भी एग्जाम्स हैं जितने भी, ये वाले बच्चे बहुत कम पढ़ते हैं। They focus on the YouTube channels more, ठीक है। इंडियन एक्सप्रेस में जो भी मुझे इंपॉर्टेंट चीज निकलेगी एंड विद इन न्यूज जो मुझे लगेगा कि करंट अफेयर्स जो स्टैटिक पार्ट से कनेक्ट हो रहा है वो भी हम डिस्कस करेंगे, प्लस DD NEWS पे जो भी होगा वो हम डिस्कस करेंगे। एंड बट ये जरूर है सुबह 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 सेशन नहीं मैं लेकर आऊंगा, बिकॉज पांच या छह बजे तक यहाँ पर PIB पे सारी मिनिस्ट्रीज की न्यूज आ जाती हैं। उसके बाद हम रोज इसको आठ बजे के अराउंड यहाँ पर डिस्कस करेंगे। So with these words I conclude my today session. जय हिंद to all, take care.